हेलो welcome back students, आपका स्वागत है मेरा यूट्यूब चैनल पे। बच्चों, आज मैं आपको स्पोकन का ऐसा ट्रिक बताऊंगा जिससे काफ़ी सारे सेंटेंसेस को आप बना सकते हो। तो स्पोकन का कौन सा ट्रिक है हम लोग आज इस वीडियो में समझेंगे। आपको इसके पहले मैं बता दिया था present perfect continuous tense. तो present perfect continuous tense से तो आप काफ़ी सारे सेंटेंसेस बना सकते हैं, लेकिन present perfect continuous tense से रिलेटेड मैं और दो रूल ऐसे बताऊंगा जिससे आप काफ़ी सारे सेंटेंसेस को बना सकते हैं, अपने English को स्ट्रॉन्ग कर सकते हैं। वैसे सेंटेंसेस जिससे आपको सुनने में, हिंदी आप सुनेंगे तो आपको लगेगा इन सारे सेंटेंसेस को English में कैसे आप ट्रांसलेट करेंगे, लेकिन आज मैं जो रूल बताने जा रहा हूँ वो आपके लिए बेहद कारगर उपयोगी है। आप वीडियो को एंड तक देखना। बच्चों, यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि आपके English कैसे स्ट्रांग हो इसको लेकर के बहुत सारे वीडियो चैनल पर बने हुए हैं, आप ज़रूर से ज़रूर देखना। तो चलिए बिना समय गंवाए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। हम लोग आज स्पोकन के दो दो ऐसे नियम सीखेंगे जिससे काफ़ी सारे सेंटेंसेस को आप बना सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। बच्चों, आप जैसे देख पा रहे हैं बोर्ड पे मैंने कुछ सेंटेंसेस को लिखा है। तुम कब से पढ़ रहे हो, वह कब से खेल रहा है, श्याम कब से दौड़ रहा है। तो ये इस तरह के सेंटेंसेस बहुत सारे बोलचाल की भाषा में आप यूज करते होंगे दूसरों के लिए या अपने लिए, अपने साथियों के लिए। तो उसका English में आप कैसे बनाएंगे, English को English में रूपांतरण कैसे करेंगे, तो आज के इस वीडियो में हम लोग इसका स्ट्रक्चर सीखेंगे और इसके बहुत सारे सेंटेंसेस को जो मैंने लिखे हैं बोर्ड पे उसको English में रूपांतरित करके मैं आपको बताऊंगा, सिखाऊंगा। ठीक है, तो सबसे पहले हम लोग देखते हैं इसका रूल क्या है। Yes, since when have has subject been before object. ये कब? जब ये present perfect continuous tense रहे तब। ठीक है, यानी वाक्य के बिल्कुल में रहे हो, रहा है, रहा है इत्यादि रहे, यानी present perfect continuous tense के रूल फॉलो करते हो, हिंदी के जो जो मैंने पहचान बताए थे वो फॉलो करते हो, तब इस रूल का आप प्रयोग करेंगे। ठीक है, तो देखें, अब इसमें से आपको पहचान करनी है कि ये रूल का प्रयोग इन सारे सेंटेंसेस में क्यों करेंगे। इसको मैं बताता हूँ, इसलिए करेंगे चूँकि आप सारे सेंटेंसेस में, तीनों सेंटेंसेस में आप देख पा रहे हैं कब से, कब से, कब से लगा हुआ, ठीक है। तो यदि सेंटेंस में ये कब से रहे तब आप इसका प्रयोग करेंगे, ठीक है। सिंस when, have या हैज सब्जेक्ट के अनुसार, फिर सब्जेक्ट, बीन, बिफोर और ऑब्जेक्ट क्वेश्चन मार्क देंगे, ठीक है। तो सेंटेंस को बना करके हम लोग देखते हैं, समझते हैं कि कैसे इसका English होगा। तो ठीक है, सबसे पहले यदि सेंटेंस के बीच में कब से, कब से, कब से इत्यादि रहे और वो present perfect continuous tense के रूल को फॉलो करता हो, तब आप सेंटेंस का शुरुआत करेंगे सिंस when, since when. उसके बाद हैव या हैज़ आ जाता है, तो सब्जेक्ट के अनुसार आप हैव और हैज़ का प्रयोग करेंगे। तो यहाँ सब्जेक्ट क्या है, यू, तो यू है, यू के साथ हैव लगता है, इसलिए आप हैव का प्रयोग करेंगे। सिंस when have, उसके बाद सब्जेक्ट क्या था मेरा, you. Since when have you, फिर बीन का प्रयोग करिएगा, been. Since when have you, फिर बीन, और फिर वर्ब का चौथा रूप, वर्ब क्या है, पढ़ना, तो पढ़ना का यहाँ रीडिंग हो जाएगा, चौथा रूप I N G form होता है। और यदि कोई ऑब्जेक्ट रहे तो आप ऑब्जेक्ट का प्रयोग कर देंगे। तुम कब से पढ़ रहे हो, तो since when have you been reading, ठीक है। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं इस सेंटेंस में भी कब से प्रयोग हुआ है, ठीक है। तो सेंटेंस में कब से यदि प्रयोग हुआ है तो सेंटेंस का शुरुआत आप सिंस when से करेंगे, जैसे ऊपर के सेंटेंस में हमने देखा सिंस when, उसके बाद हैव हैज में से यानी सब्जेक्ट के अनुसार हैव हैज का प्रयोग। सब्जेक्ट हमारा वह है, वह का होता है ही, और ही के साथ लगता है हैज। बच्चों मैं यहाँ क्लियर कर देना चाहता हूँ, यदि सब्जेक्ट सिंगुलर हो, इट मीन्स सिंगुलर का मतलब होता है एक का बोध कराता हो और प्लूरल का मतलब होता है एक से अधिक का बोध कराता हो। नंबर पे मैंने वीडियो बनाया है, उस वीडियो को आप देख लो, आपकी सारी दिक्कतें दूर हो जाएंगी। यदि सब्जेक्ट सिंगुलर रहे तो हैज़ का प्रयोग और सब्जेक्ट यदि प्लूरल रहे तो हैव का प्रयोग। यहाँ चूंकि सब्जेक्ट वह है ही, तो यहाँ हैज़ होगा। उसके बाद सब्जेक्ट दीजिए, सब्जेक्ट ही, फिर बीन का प्रयोग करिए। Since when has he been, अब बिफोर, यहाँ देखना वर्ब क्या है, खेलना, यानी कार्य क्या कर रहा है, तो खेल रहा है, प्लेइंग, ठीक है। ऑब्जेक्ट रहे तो आप ऑब्जेक्ट का प्रयोग कर देंगे, ठीक है। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं नेक्स्ट सेंटेंस। इस सेंटेंस में भी कब से का प्रयोग हुआ है तो सेंटेंस का शुरुआत हो जाएगा किससे, सिंस when से।
सिंस when. उसके बाद हैव हैज़ का प्रयोग सब्जेक्ट के अनुसार देंगे तो सब्जेक्ट हमारा श्याम है, एक लड़का या एक व्यक्ति का बोध करा रहा तो वो सिंगुलर हुआ और सिंगुलर के साथ हम लोग हैज़ का प्रयोग करेंगे। सिंस when has, subject क्या है? Shyam. Since when has Shyam, उसके बाद बीन का प्रयोग करिए, बीन, फिर भी फोर, यानी वर्ब क्या है? दौड़ना, इसका V four I N G form हो जाएगा, क्वेश्चन मार्क, ठीक है। श्याम कब से दौड़ रहा है? Since when has Shyam been running. तो बच्चों ढेर सारे सेंटेंसेस को आप बना सकते हो इस फार्मूला का प्रयोग कर करके और अपने अंग्रेजी को स्ट्रॉन्ग कर सकते हो। आप देखें, समझें इसको, कहीं कोई दिक्कत हो तो कमेंट बॉक्स में आप ज़रूर से ज़रूर बताना कि इस जगह पे मुझे प्रॉब्लम हो रही है, मैं उसे सॉर्ट आउट करने का कोशिश करूँगा। अब इसे देखें, इससे रिलेटेड एक और फार्मूला मैं बताऊँगा जिससे आप बहुत सारे सेंटेंसेस को बना सकते हैं। बच्चों ये रूल्स ऐसे होते हैं जो कहीं आपको मिलता नहीं है, आ, लेकिन मैं कोशिश किया हूँ कि सारे रूल्स को आपको दूँ ताकि आपके English स्ट्रांग हो जाए। तो चलिए एक और रूल के बारे में हम लोग सीख लेते हैं, समझ लेते हैं। यस, नेक्स्ट हम रूल को हम लोग देखेंगे। कुछ सेंटेंसेस को मैं बोर्ड पे लिखूंगा और उस सेंटेंसेस के माध्यम से आपको समझाने का प्रयास करता हूँ। वह कितने दिनों से पढ़ रहा है? तुम कितने महीनों से खेल रहे हो? सारे सेंटेंसेस मैं present perfect continuous tense के ले रहा हूँ। पास्ट और फ्यूचर का भी मैं बताऊंगा, उसका अलग स्ट्रक्चर होगा, लेकिन फिलहाल मैं present perfect continuous tense से रिलेटेड सेंटेंस को ही बता रहा हूँ।
किसी भी तरह के सेंटेंस हो सकते हैं। ठीक है, मैंने तीन सेंटेंसेस को लिखा। अब इन तीनों में आपको पहचान करनी है कि present perfect continuous tense के जो जनरल सेंटेंसेस, सिंपल सेंटेंसेस होते थे, उनसे ये किस तरह से अलग है। तो मैं सूत्र बताता हूँ और सूत्र के माध्यम से और इसका पहचान क्या है मैं वो भी समझाता हूँ। For how many years, months, days, hours have has subject been object. अब देखिए सेंटेंस में आपको क्या मिलेगा, कितने वर्षों से मिल सकता है, महीनों से मिल सकता है, दिनों से मिल सकता है, घंटों से मिल सकता है, इत्यादि। ठीक है, अब देखना है कितने दिनों यहाँ है, यहाँ कितने महीनों है और यहाँ कितने वर्षों। ठीक है, तो यदि सेंटेंस में इन शब्दों का प्रयोग रहे एक साथ में, वह कितने दिनों से, यानी कितने दिनों से, कितने महीनों से, कितने वर्षों से, कितने घंटों से, कितने मिनटों से, ये सारे वर्ड्स रहे, तब आप समझ जाएंगे कि आपको ये फार्मूला यूज़ करना। ठीक है, क्यों? क्योंकि सेंटेंस में कितने महीनों से, कितने दिनों से, कितने वर्षों से, कितने घंटों से, कितने महीनों से, कितने सेकंड्सों इत्यादि का प्रयोग हुआ है। और सारे सेंटेंसेस मैंने बनाए present perfect continuous tense के। चूँकि अंत में रहा है, अंत में रहा है, रहे हैं, रहा हूँ इत्यादि है। ठीक है, तो चलिए फार्मूला के माध्यम से हम लोग बनाते हैं, इसका प्रयोग करते हैं। देखिए, सबसे पहले यदि दिनों रहेगा तो आप डेज़ का प्रयोग करेंगे, महीनों रहेगा तो आप मंथ्स का प्रयोग करेंगे, वर्षों रहेगा तो आप ईयर्स का प्रयोग करेंगे। इसलिए मैंने ऑब्लिक में लिखा है फॉर how many, इसका प्रयोग हर जगह होगा। यदि वर्ष रहे तो ईयर, महीना रहे तो मंथ्स, दिन रहे तो डेज, घंटा रहे तो आवर्स, सेकेंड रहे तो सेकेंड्स, आगे आप बढ़ा देंगे।
फिर सब्जेक्ट के अनुसार हैव या हैज़ का दोनों में से किसी एक का प्रयोग होगा, फिर बीन, फिर वर्ब का चौथा रूप, फिर ऑब्जेक्ट। तो चलिए सेंटेंस को हम लोग बनाते हैं, ये हिंदी सेंटेंसेस को बना सकते हैं, ठीक है। चलिए अब देखना है सबसे पहले कितने दिनों से, तो सबसे पहले फॉर हाउ मेनी तक आप बनाएंगे, फॉर हाउ मेनी। अब देखिए दिनों है तो आप डेज का प्रयोग करिए, डेज, फिर हैव हैज़ का प्रयोग सब्जेक्ट के अनुसार, सब्जेक्ट वह है किसी एक का बोध करा रहा है इसलिए हैज़ का प्रयोग करेंगे। For how many days has, उसके बाद सब्जेक्ट क्या है ही, फिर बीन का प्रयोग करेंगे। For how many days has he been, पढ़ना का रीड होता है, भी फोर हो जाएगा रीडिंग, क्वेश्चन मार्क, ठीक है। वह कितने दिनों से पढ़ रहा है, for how many days has he been reading. चलिए नेक्स्ट हम लोग देखते हैं इसमें क्या है, कितने महीनों से। तो सबसे पहले फॉर हाउ मेनी तक लिखेंगे, फॉर हाउ मेनी, उसके बाद महीनों है तो आप मंथ्स का प्रयोग करिए, फॉर हाउ मेनी मंथ्स, उसके बाद सब्जेक्ट के अनुसार हैव हैज़, तो सब्जेक्ट यहाँ यू है और यू के साथ लगता है हैव, हैव, उसके बाद सब्जेक्ट क्या है यू, यू, फिर बीन का प्रयोग करिए, ठीक है, फिर भी फोर यानी वर्ब का चौथा रूप प्ले है तो यहाँ हो जाएगा प्ले, क्वेश्चन मार्क। तुम कितने महीनों से खेल रहे हो, तो for how many months have you been playing, ठीक है। श्याम कितने वर्षों से दौड़ रहा है, तो सबसे पहले फॉर हाउ मेनी तक लिखेंगे, फॉर हाउ मेनी, अब देखो वर्षों है तो ईयर्स अब प्रयोग करेंगे, ईयर्स, उसके बाद हैव हैज में से किसका, सब्जेक्ट के अनुसार, सब्जेक्ट चूंकि एक व्यक्ति का बोध करा रहा है श्याम, तो यहाँ हैज का प्रयोग करेंगे, सब्जेक्ट हो जाएगा क्या श्याम, ठीक है। उसके बाद अब बीन का प्रयोग करेंगे, बीन, और उसके बाद ऑब्जेक्ट यानी दौड़ना का रन, रनिंग हो जाएगा, क्वेश्चन मार्क। बच्चों मैं बता दूं यदि ऑब्जेक्ट रहे तो ऑब्जेक्ट का प्रयोग आप कर देंगे। श्याम कितने वर्षों से दौड़ा रहा था, for how many years has Shyam been running.
बच्चों, आज की ये दोनों फार्मूला आपके काफ़ी काम के होंगे, काफ़ी यूज़फुल होंगे आपके लिए। आपके English कैसे स्ट्रांग हो इसको लेकर के मैंने बहुत सारे वीडियोस बनाए हैं, चैनल पे हैं, आप चैनल पे जाइए, सारे वीडियोस को देख लें। चाहे आप कंपटीशन का तैयारी कर रहे हो या फिर आप स्पोकन सोच रहे हो या grammar की कोई पॉइंट्स को आपको जानना हो तो चैनल पे जाइए, आपको सारे पॉइंट्स मिल जाएंगे। ठीक है, साथ ही साथ 8, 9, 10, 11 इत्यादि के English की बुक के सारे नोट्स मैं कोशिश कर रहा हूँ कि चैनल पे आ जाएं। यदि आप किसी भी क्लास में पढ़ रहे हो, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, मैं कोशिश कर रहा हूँ सारे क्लासेस के English का जो सिलेबस उसके अनुसार मैं वीडियो डालूँ चैनल पे। तो बच्चों, चैनल पे नए हैं तो ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब करें। नेक्स्ट वीडियो के लिए आप ज़रूर इंतज़ार करें, चूँकि एक नया रोचक वीडियो आने वाला है, आप ज़रूर से ज़रूर देखें। Thanks for watching.